नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया की कूटनीति और राजनीति में भी किस तरह से जो अवधारणाएं हैं, जो फर्जी खबरें हैं, वह असर डालती हैं, प्रभावित करती हैं देशों को, इसकी ताज़ा मिसाल हमें देखने को मिली कनाडा से। कनाडा में एक फर्जी खबर आई कि एक पार्क, जो गीता पार्क है, वहां पर कोई हेट क्राइम हुआ है, जिसकी शिकायत इंडियन मिशन ने कनाडा में पुलिस को की। और आप देखिए कि उसके बाद वहां जो पुलिस ने तफ्तीश की, बताया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है। यानी ये जो नफरती एजेंट भारत को प्रभावित कर रहे हैं, यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपनी पहुंच और पूछ बना रहे हैं और भारत के नाम की किरकिरी कर रहे हैं। दोस्तों, पड़ताल दुनिया भर की में आज हम चर्चा करेंगे दुनिया की दो अहम खबरों के बारे में। पहली खबर लातिन अमेरिकी देश ब्राजील से, जहां राष्ट्रपति पद का चुनाव होना है, प्रक्रिया चल रही है, पहले दौर का पहला चरण पूरा हुआ है। वहां टक्कर बोल्सोनारो और लूला के बीच में है। बोल्सोनारो के पास अभी तक सत्ता है, लूला कड़ी टक्कर दे रहे हैं। बोल्सोनारो बेहद बदनाम रहे, उनके खिलाफ बहुत आंदोलन भी चले, एक दूसरे ढंग का दक्षिणपंथी शासन उनका रहा है। और वहीं लूला जो लंबे समय से सत्ता की दावेदारी कर रहे हैं, तमाम तरह की अड़चनों को पार करते हुए अड़तालीस पॉइंट चार फीसदी वोट उन्हें इस बार हासिल हुए हैं, लेकिन पचास फीसदी से कम है। तीस अक्टूबर को दोबारा वहां पर मतदान होना है, इस पर हम चर्चा करेंगे। और दूसरी खबर यूक्रेन युद्ध से संबंधित है। पूरी दुनिया ने देखा कि नॉर्ड स्ट्रीम वन और नॉर्ड स्ट्रीम टू में जिस तरह से विस्फोट हुआ, जिसे लीक बताया गया, यह बहुत अहम गैस पाइपलाइन है जो रूस से होते हुए सीधे पहुंचती है जर्मनी। जर्मनी बहुत बड़े पैमाने पर निर्भर है अपनी गैस के लिए इस पाइपलाइन पर। आखिर कौन और क्यों यह विस्फोट हुआ, यह लीक हुआ, इसका क्या ताल्लुक है यूक्रेन युद्ध से? और इसी से जुड़ा हुआ दूसरा अहम सवाल, क्या रूस पीछे हट रहा है यूक्रेन में? प्रबीर, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी कि लातिन अमेरिका का जो अहम देश है, सबसे अहम देश, बड़ा देश ब्राजील, वहां पे जो राजनीतिक सरगर्मी चल रही है, चुनाव हो रहे हैं, वहां पर जो चुनाव के बारे में जो ओपिनियन पोल्स, एग्जिट पोल आए थे और जो अभी पहले राउंड में नतीजे आए हैं, उनमें अंतर है। लड़ाई वहां बोल्सोनारो और लूला के बीच में है और एग्जिट पोल बता रहे थे कि लूला जीत जाएंगे क्योंकि वो बहुत लंबे समय से सत्ता से तकरीबन कहा जा सकता है जबरिया उनको दूर रखा गया था। और बोल्सोनारो के बारे में था कि वो लगातार अलोकप्रिय हो रहे हैं, अमेरिका के पक्ष में खड़े हुए हैं, दक्षिणपंथी नीतियां हैं। तो ये जो अभी प्रथम चरण में हुआ है, पहला चरण हुआ है, ऐसा क्या हुआ वहां पर कि इतना अंतर, पांच फीसदी का अंतर है दोनों के बीच में?
देखिए, पाँच फीसदी अंतर काफ़ी बड़ा अंतर होता है जब आप इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की बात करते हैं, तो ये उसके लिए अचरज की बात नहीं होनी चाहिए। अच्छा, थोड़ा सा इस पे लोगों को धक्का पहुंचा है जो वामपंथी है, जो इस इलेक्शन को फॉलो करते हैं, इसीलिए कि बोल्सोनारो के एग्जिट पोल और इसके पहले ओपिनियन पोल्स का ये था कि शायद सैंतीस अड़तीस परसेंट उनको मिलेगा, लूला को अड़तालीस परसेंट मिलेगा और दो परसेंट और ज़्यादा मिल जाता तो सेकंड राउंड होगा ही नहीं, क्योंकि पचास परसेंट से चुनाव प्रेसिडेंट बन जाते लूला।
जी।
पर वो जितना उनके एग्जिट प्रेडिक्शंस थे एग्जिट पोल की, ओपिनियन पोल की, उतना ही उनको मिला, तो वो कोई नई बात नहीं है। पर जो नयापन इस रिजल्ट में जिसलिए थोड़ा सा लोगों को धक्का पहुंचा या अचरज हुआ, इसीलिए कि बोल्सोनारो को पाँच परसेंट ज़्यादा वोट मिला है जो उम्मीद थी एग्जिट पोल की।
जी।
तो देखिए, यह चीज़ क्यों हुआ है, इस पे इसके बारे में भी बातचीत हो सकती है। ख़ास तौर से आप याद रखेंगे कि हिलरी क्लिंटन और ट्रंप की जब चुनाव हुआ था तभी एग्जिट पोल और इलेक्शन के पहले ओपिनियन पोल्स की प्रेडिक्शन था हिलरी क्लिंटन आसानी से जीत रही है, पर ट्रंप का वोट उसका जो प्रेडिक्शन था उससे ज़्यादा उस उनको मिला।
जी जाएंगे। जी।
हालांकि अमेरिका इलेक्टोरल कॉलेज वगैरह में मैं नहीं जा रहा हूँ, वो थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड। हिलरी को मेजॉरिटी तो मिला था पर इलेक्टोरल कॉलेज में उनको मेजॉरिटी नहीं मिली थी, क्योंकि स्टेट्स की वेटेज अलग अलग होती है, वो अलग बात है। पर इसके ओपिनियन पोल्स के बारे में ये कहा जाता है कि लोग छुपाते हैं, इसीलिए उनको शर्म आता, कहते हैं कि हम ट्रम्प के पक्ष में वोट दे रहे हैं या बोल्सोनारो के पक्ष में वोट दे रहे हैं। लोगों को शर्म आता बोलने में। बोल्सोनारो के खिलाफ सिर्फ वो राइट विंग, वो डिक्टेटरशिप के पक्ष में थे, मिलिट्री डिक्टेटरशिप जो ब्राज़ील में काफ़ी अप्रिय है वो था, तो उसके पक्ष में बात करते थे।
जी
और इसके साथ साथ कोविड नाइन्टीन की जो हैंडलिंग हुई है वहाँ पर ब्राज़ील में, उसके लिए वो काफ़ी अलोकप्रिय हुए।
हाँ, तकरीबन तकरीबन डिजास्टर की तरह से उन्होंने मैनेज किया, कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रहा था, लोगों में बहुत गुस्सा था।
और ये भी कह रहे थे कि ये तो ट्रम्प के तरह की तो बड़ा थोड़ा छोटा फ्लू है, बड़ा कोई भी नहीं है, तो इस पर कुछ नहीं होगा, तो आराम से लोग इसकी इसको झेल लेंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा।
हम्म हम्म
तो इसीलिए एक तो डिज़ास्टर हुआ है, लोग मरे हैं, तो उसके लिए ही सिर्फ अलोकप्रिय नहीं होते हैं।
जी।
पर जिस तरह से उन्होंने किया था, हैंडल किया था, जिस तरह से उन्होंने बातचीत की, कहा कि कुछ ज़रूरत नहीं है, जो कहते हैं कि let it drip, होने दो, उस पर नॉर्मल इंसान की रेजिस्टेंस इम्यूनिटी डेवलप होने।
हम्म और अपनी इम्यूनिटी डेवलप होगी और उसके बाद वो लोग खुद लड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे।
तो ये यह जो एक थियरी था जो बहुत लोगों ने कहा था, ये पूरी तरह पूरी तौर से अवैज्ञानिक है, पर इस पे एक दो वैज्ञानिक भी जुड़ जाते हैं। तो ट्रंप और बोल्सोनारो दोनों इस चीज़ की कह रहे थे। ट्रंप का खासियत है कि कम से कम वैक्सीन तो उसने पैसा दिया था वैक्सीन बनाने के लिए, बोल्सोनारो वगैरह का इसको भी नज़रअंदाज किया था, और ब्राज़ील के पास वैक्सीन मिल नहीं रहा था, तो कोवैक्सीन की भी कोशिश किया, तो उसके लिए भी एक काफ़ी इसमें एक काफ़ी स्कैंडल सा हुआ था। वो मैं उस इन बातों में नहीं आ रहा था।
तो ये क्या नतीजे बता रहे हैं कि जितनी नाराजगी उस समय थी उसे मैनेज करने में बोल्सोनारो सफल हुए हैं, क्योंकि उनका वोट परसेंट बढ़ा है।
मुझे लग मुझे लगता है वोट परसेंट बढ़ा नहीं है पिछले बार से, वोट परसेंट बढ़ा है एग्जिट पोल और इसकी जो दूसरी जो होती है ओपिनियन पोल, इसके मुता, मुताबिक वो जो उनकी कैलकुलेशन थी उससे ज़्यादा हुआ, thirty seven thirty eight percent मिलेगा, फोर्टी थ्री मिला है।
हम्म पोल्स, हम्म ओपिनियन पोल, हाँ, उसमें करीब था सैंतीस परसेंट मिलेगा और तैंतालीस मिला इनको। जी।
तो पिछले बार तो चुनाव जीते थे उनको पचास पचास परसेंट से ज़्यादा मिला था उनको अल्टीमेटली रन ऑफ में।
हम्म
तो ये जो चीज़ है दिखाता है कि बोल्सोनारो की पॉपुलैरिटी इतनी नहीं घटी है जो लोग सोच रहे थे। और दूसरी बात है कि लूला के खिलाफ राइट विंग का जो मोबिलाइजेशन है वो अभी भी तगड़ा है, तो लूला की लोकप्रियता भी है और एक सेक्शन के अंदर उसका रेजिस्टेंस भी है, तो दोनों मिला के हमको देखना पड़ेगा चीज़ें। और दूसरी बात है कि लेफ्ट का दूसरे जगहों पे भी इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आया कि
यानी मत जो स्टेट वाइज जो रिजल्ट
स्टेट वाइज जो रजिस्टेंस रिजल्ट्स हुए हैं गवर्नर की सीटों पे एटसेट्रा, उस पर भी इतना अच्छा लोकप्रियता दिखा नहीं लेफ्ट का जो वो आशा कर रहे थे। तो बोल्सोनारो और राइट विंग का एक प्रभाव अभी भी ब्राज़ील में है, वो साफ है। और एक राइजिंग फोर्स कुछ ऐसे हैं जो बोल्सोनारो के साथ अलाइन किए हैं, जिसपे अलग एक दिन शायद बैठ के विश्लेषण कर सकते हैं, पर एक राइट विंग फोर्सेस अभी भी मजबूत है। और दूसरी बात, सोशल मीडिया का क्या रोल होता है इन चुनावों में, वो भी देखना ज़रूरी है कि वो पता नहीं चलता आम लोगों के, अखबार पढ़ते हैं, टेलीविज़न देखते हैं, इन सब चीज़ों से जो एक आबोहवा बनता है, जो वातावरण बनता है, परसेप्शन बनता है,
वो भी देखना जरूरी है। हम्म परसेप्शन बनता परसेप्शन बनता अवधारणा की पूरी की पूरी जो लड़ाई होती है
वो कैसे अंदरूनी तौर पे प्रभावित कर रही है सोशल मीडिया, वो अंदाज़ा नहीं लगता।
प्रभावित करती है। खैर, हमें अब इंतजार करना पड़ेगा, तीस अक्टूबर को दोबारा होगा, उस समय पता चलेगा कि लूला जो अभी अड़तालीस पॉइंट चार हैं, यानी एक दशमलव छह फीसदी पीछे हैं, वह गेन कर पाएंगे या बोल्सोनारो उधर बढ़ेंगे। ये
ये आठ परसेंट दूसरे कैंडिडेट्स को मिला, उसमें से कुछ ने तो घोषित कर ही दिया है कि वो प्रेफर करेंगे कि लूला जीते, पर यह भी है कि उन्होंने ऑफिशियली अपने लोगों को नहीं बताया कि लूला के लिए वोट देना है।
जी
तो अब जो है आठ परसेंट पर खेल है
जी, तो हम इंतजार करेंगे तीस तक। जी, अब हम चलते हैं यूक्रेन युद्ध की तरफ।
इस तक।
उसमें जो एक अहम डेवलपमेंट हुआ है और जिसको लेके बड़े पैमाने पे चिंता भी है, जो नॉर्ड स्ट्रीम वन और नॉर्ड स्ट्रीम टू जो पाइपलाइन समुद्र के अंदर से जाती है रूस से जर्मनी में मूलतः जो एनर्जी सप्लाई है, गैस सप्लाई है, उसमें जो विस्फोट की बात है, मैं यहाँ विस्फोट कह रही हूँ लेकिन हम देख रहे हैं कि बड़े पैमाने पे उसे लीक भी बताया जा रहा है, जो मीथेन गैस बाहर आई है। ये जो डेवलपमेंट है इसे कैसे देखा जा सकता है?
देखिए, पहली बात तो है कि विस्फोट और लीक की बात करें, क्योंकि ये पाइपलाइन लीक लगता है कि मामूली सा चीज है, शायद नेचुरल है, हाँ, कोई आपका कील फंस गया, जैसे टायर में फंसता है तो लीक होता है।
छोटा सा वो मामला हुआ है, कहीं खुल गया होगा, लीक हो गया जैसे,
तो यहाँ पर देखिए, ये स्टील पाइपलाइंस है और इसके ऊपर रीइंफोर्स्ड कंक्रीट की अब बहुत बड़ा एक थिक इसका रीइंफोर्स्ड कंक्रीट की इसके चारों तरफ है।
हम्म
तो ये पाइपलाइन मामूली नहीं है, क्योंकि रहते हैं सौ मीटर डेढ़ सौ मीटर समुद्र के नीचे से जा रहे हैं, और इस तरह से पाइपलाइन अगर लीक होता तो दुनिया में गैस पाइपलाइन चलती नहीं।
नीचे पूरा का पूरा जाल बिछा है।
तो ये लीक नहीं है, इसमें सबोटाज जो कह रहे हैं किसी ने किया है, और
दोनों ही पक्ष कह रहे हैं सैबोटाज किया है जी।
और तीन जगह पे एक दिन में हो ये भी संभव नहीं है। ऐसा नहीं कि एक ही वक्त हुआ है, उसमें करीब सोलह घंटा की फर्क है, ठीक है ना। तो लगता है कि एक लीक एक विस्फोट करके दूसरे विस्फोट कराने के लिए कुछ और जगह पे जाके किया है, दोनों में एक व्यवधान भी है।
हम्म
आप अगर देखें नक्शा दिखाई दे रहा है आपको, तो ये है कि ये तो अब बहुत साफ है कि इस पे किसी का हाथ है।
जो नक्शा जो दिखाई दे रहा है जी। और एक चीज मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जो विस्फोट हुए हैं जहां से गैस बाहर आई है, ये इलाका किनके पास है, वो इलाका क्या है, इसके बारे में भी दर्शकों को बताना बहुत जरूरी है।
अगर आप मैप देखें तो साफ है। दूसरी जो देश है यहाँ पर स्वीडन, पोलैंड, ये दो देश हैं। ये तीनों देश इसकी इसको कहते इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, इनके अंदर ये एरिया आता है। तो इनकी निगरानी बाकायदा इन इलाकों में रहता है। इसमें तीनों देश, स्वीडन, पोलैंड और डेनमार्क।
यानी यूरोप के देश, तीनों देश, डेनमार्क।
और ये भी है कि ये हो नहीं सकता कि नेटो की निगरानी इस पर न रहे, क्योंकि बाल्टिक सी माना जाता है स्ट्रेटेजिकली एक अहमियत रखती है, क्योंकि इसके ज़रिए बहुत सारे देशों की कारोबार होता है और रूस भी इसमें एक पार्ट में इसमें बाल्टिक सी में उसका भी एक्सेस है। तो इस ये एक काफ़ी निगरानी रखी हुई जगह है। ये हो नहीं सकता कि इस पे निगरानी नहीं थी, रूस आके कुछ कर गया, किसी को मालूम नहीं पड़ा, जैसे कहने की कोशिश हो रही है
हाँ, क्योंकि बता यही बताया यही जा रहा है वेस्टर्न मीडिया में, वेस्टर्न मीडिया में, अखबारों में, हाँ, बड़े पैमाने पर कि जैसे रूस ने कर दिया ताकि जर्मनी, मैं इसलिए कह रही हूँ ये सारे सवाल बहुत जरूरी हैं स्पष्ट करने, क्योंकि बता रहे हैं कि जर्मनी को परेशान करना चाहता था और इसलिए उसने ऐसा किया।
अखबारों में, वेस्टर्न मीडिया अखबारों में आ रहा है। पर हाँ, सवाल ये है कि कोई भी देश नहीं कह रहा है, ठीक है। अब देखेंगे नेटो की तरफ से नहीं कहा गया, यूरोपियन यूनियन से नहीं कहा, कहा गया है, ये कहा है साबोटाज है। किसने किया? ये सिर्फ लीक्स के तरह आ रहे हैं, विस्फोट के तरह नहीं, लीक्स के तरह आ रहे हैं, लीक की जा रही है। सोर्सेस ने हमें बताया कि इस, ये शायद रूस ने रूस ने किया है। सोर्सेस हमें सरकारी सूत्रों से मालूम हुआ कि रूस ने ये किया है, पर कभी भी कोई भी सरकारी सोर्स ओपनली नहीं कह रहा। बल्कि पोलैंड का जो डिफेंस मिनिस्टर रह चुका है और इस वक्त एम पी है, उसने एक thank you बोला है ट्विटर में, जो अभी डिलीट कर दिया उसने, thank you United states, ये उनका कहना है।
हम्म,
और बाइडेन का पुराना अभी काफ़ी उसका बयान जो है वो फिर दोहराया जा रहा है कि बाइडेन ने जो कहा था अगर यूक्रेन पे अटैक करता है रूस तो हम नॉर्ड स्ट्रीम टू को बंद कर देंगे, ख़त्म कर देंगे, शब्द है ख़त्म कर देंगे।
चल रहा है। हम्म हम्म
अब जब पूछा ये कैसे करेंगे, वो तो जर्मनी में जा रहा है रूस के रूस के यहाँ से, वो तो हमें ये सब करना आता है, ये भी उनका कहने का है। तो आप देख सकते हैं उनके बयान भी जब उस वक्त थी, और वो जर्मन का जर्मनी का चांसलर उसका बगल में खड़ा था, तो जर्मनी चांसलर ने नहीं कहा, अमेरिका ने कहा।
हम्म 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 और अभी अभी ब्लिंकन और कनाडा के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, इन्होंने भी संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। तीस जी,
ब्लिंकन ने ब्लिंकन में ओपनली कहा कि ये बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए। तो स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटी क्यों? कि रूस से गैस जाता था, भविष्य में भी जाएगा, पाइपलाइन खत्म हो जाएगा तो अमेरिका का एल एन जी, अमेरिका की एल एन जी यूरोप में आएगा, जर्मनी अमेरिका पे निर्भरशील होगा।
सारी निर्भरता अमेरिका पे हो जाएगी।
तो ये इसका पीछे इसका एक खेल है, ये लग रहा है। अगर हम सिर्फ किसी के बयान ना देखें, अगर सिर्फ देखें ऑब्जेक्टिवली किसका फायदा होगा, किसका नुकसान होगा। नुकसान किसका? जर्मनी का। क्यों? उसको चीप गैस मिल रहा था, सस्ता गैस मिल रहा था पाइपलाइन से। एल एन जी होना तो मार्केट रेट होगा, अंतर्राष्ट्रीय मार्केट रेट ऊपर ही जा रहा है कि क्योंकि गैस की शॉर्टेज पैदा हुआ है।
जी।
रूस की गैस अगर यूरोप में नहीं आता, यूरोप का डिमांड कहाँ से आएगा? एल एन जी मार्केट से। एल एन जी मार्केट में इतने एल एन जी है नहीं ना, इतना एल एन जी लाना आसान है, तो ऑटोमेटिकली दाम बढ़ रहा है और दाम बढ़ता रहेगा।
और शायद इसीलिए देखिए कि जर्मनी में लगातार प्रोटेस्ट हो रहे हैं, वहां पे तो नॉर्ड टू को खोलने की बात की जल्दी से और उसमें से गैस आए, इसको लेके लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जर्मनी में लोग कर रहे हैं,
कर रहे थे। विस्फोट के बाद क्या करेंगे? नॉर्ड स्ट्रीम टू तो खुलने से रहा अभी, ठीक है ना, तो है उसको तो जब आप विस्फोट कर ही दिया, उस पर विस्फोट कर ही दिया तो बात ही खत्म हो गई।
हम्म
तो वही तो बात है कि राजनीतिक दबाव जो जर्मन सरकार पे पड़ रहा था, लोगों के असंतोष, क्योंकि बिल बहुत बढ़ा है, पांच गुना छह गुना बढ़ा है। क्यों इतना बढ़ा है वो अलग बात है, इतना बढ़ना भी नहीं चाहिए, बट वो अलग बात है। पर पांच गुना छह गुना जब बढ़ता है, लोगों ने अब हीटिंग बंद कर दिया, गैस का इस्तेमाल कम कर रहे हैं। आपका नहाने के लिए जर्मनी तो बहुत नहाने का पक्ष में पहले नहीं था, आजकल लोग हर दिन एक नहाते हैं, तो गर्म पानी इस्तेमाल करना कम कर दिया, नहाना कम कर दिया। तो ये तो इंग्लैंड में भी ये बातें चल रही है।
जी जी।
तो ये जो चीज़ें हैं, ये बोझ जो जनता पे पड़ रही है, एक एक बात तो ये है डायरेक्टली उनको बिल्स बढ़ रहे हैं एनर्जी के, पर इंडस्ट्री बंद हो रहा है।
बढ़ रहे हैं
तो बहुत बड़े पैमाने पे उनकी वहाँ पर engineering industry, aluminium industry, glass industry, fertiliser industry, chemical industry बंद हो रहे हैं, क्योंकि फीड स्टॉक नहीं मिलता, वो भी गैस है, और उसके बाद एनर्जी नहीं है।
जी। तो ये एक दुष्चक्र में यूरोप और ये सारे देश फंसे हुए हैं, यूक्रेन,
तो ये तो सबसे ज्यादा जर्मनी, क्योंकि जर्मनी का सोर्स नॉर्ड स्ट्रीम वन था, ऑलरेडी उसमें तनाव था, अब नॉर्ड स्ट्रीम टू, और पोलैंड और यूक्रेन ने उसका आप उनके जरिए जो पाइपलाइन जो गैस आ रहा था वो उन दोनों ने बंद कर रखा है।
जर्मनी। जी जी गैस आ रही थी, देना बंद कर दिया। जी
और पोलैंड के लिए अब इतना प्रॉब्लम नहीं है कि उनकी अभी उसी दिन बाल्टिक पाइपलाइन उन्होंने एक शुरू किया है नॉर्वे से, तो उनके लिए इतना प्रॉब्लम नहीं है।
जी
वो तो इस हिसाब से इस रशियन गैस पे वो डिपेंडेंट नहीं है।
जी। इसी युद्ध से जुड़ा हुआ जो दूसरा एक अहम पहलू है जिस पे खबरें आ रही हैं, वो बता रही हैं, जिस पे हमने पिछली बार भी चर्चा किया था कि रेफरेंडम जो रूसी बोलने वाले इलाके हैं यूक्रेन के, वहां पे जो रूस ने कराया उसको लेकर, और उसी से जुड़ा हुआ दूसरा सवाल जो मुझे लगता है कि जिस पे संक्षेप में हम बात जरूर करें, कि खबर यह है कि रूस लगातार पीछे हट रहा है, इस पे हमने पिछली बार भी चर्चा की थी, अभी फिर खबरें हैं। ये दोनों जो घटनाक्रम हैं, रेफरेंडम यानी जो जनमत कराया रूस ने रूसी बोलने वाले रूसी भाषा भाषी इलाकों में, और दूसरा ये कि कितना पीछे हटा है और कैसे देखा जाए।
देखिए, वॉर रिपोर्टिंग हम इसीलिए ख़ास नहीं करते कि हमारे रिपोर्टर्स तो वहाँ है नहीं, और वो सिर्फ सेकेंडरी सोर्सेज से हमें मिलता है।
हम्म
आज कहते हैं फॉग ऑफ वॉर बहुत घना होता है इन चीज़ों पे, कौन क्या कर रहा है, बहुत कोहरा है, पता नहीं क्या।
जी। हम्म बहुत कोहरा है, पता नहीं चलता है कहां से खबर आ रही है, कौन खबर दे रहा है।
पर इस पे कोई दो राय नहीं है कि जो रेफरेंडम हुआ है और उसके साथ साथ रूस ने रूस ने जो घोषणा किया है कि वो तीन लाख और सोल्जर्स को भर्ती करेगा, रिजर्विस्ट को कॉल अप किया है, तो उसका भी कुछ प्लान है कि इसमें एक मिलिट्री ऑफेंसिव शायद वो किसी ना किसी वक्त करेंगे, ख़ास तौर से उनकी मोबिलाइजेशन जब कंप्लीट होगी, हो सकता है दो महीना तीन महीना, तो ये इसका एक प्लान है।
जी।
इस वक्त यूक्रेन ने दो जगह पर उन्होंने गेन्स किए हैं, एक तो खारकोव सेक्टर में, खारकोव सेक्टर में जो काफ़ी उन्होंने एडवांस किया है, और इस वक्त जो है खरसोन सेक्टर में उन्होंने एडवांस किया है।
हाँ, वापस अपना कब्जा ले लिया। हम्म
और ये हालांकि नदी के उस पार है, नीपर नदी की नीप्रो नदी के उस पार है, पर इस पर खतरा है कि खरसोन शहर अगर गिरता है तो क्रीमिया की जो sweet water supply, normal water river की पानी जिससे आप सप्लाई कर सकते शहर को, वो तब फिर रुक सकता है, जो यूक्रेन ने पहले रोक दिया था। क्रीमिया को सप्लाई लाना पड़ता लाना पड़ता था रशियन रशिया से टैंकरों के ज़रा।
जी।
तो ये जो है तो एक खतरा उनके लिए है। तो खरसोन शहर तक अगर पहुंचेंगे, मुझे नहीं लगता वहां तक पहुंचने की कोई संभावना है, क्योंकि ये रूस के लिए बहुत बड़ी अहमियत चीज अहम अहम चीज है क्रीमिया। क्रीमिया में छोड़ने के उस वास्ते वो उनका नेवल बेस है वहाँ पे, तो वो सिर्फ वो एक उनका जो कहते हैं कि वार्म वाटर एक्सेस जो है समुंदर को, वो एक ही हार्बर उनके पास है क्राइमिया।
क्रीमिया क्रीमिया वो किसी सूरत में छोड़ने को तैयार नहीं। जी।
तो इसीलिए सेवास्टोपोल को छोड़ेंगे नहीं, क्राइमिया को छोड़ेंगे नहीं।
जी।
तो इसीलिए मुझे नहीं लगता कि ये बहुत बड़ा फर्क पड़ने वाला है। खारकोव में उनको स्टेक नहीं था, आपने देखा है कि उसमें कोई रेफरेंडम की सवाल भी नहीं था।
जी।
तो इसीलिए मुझे लगता है कि ज़रूर फर्क पड़ा है, पर इसको किस दृष्टि से देखना चाहिए इसके लिए हमें वेट करना पड़ेगा। और अगर ज़मीन की हिसाब से देखें, जो बीस परसेंट ज़मीन वहाँ पर उन्होंने कैप्चर किया है यूक्रेन का, जो कह रहे हैं कि यूक्रेन का ज़मीन है रूस ने ले लिया, जहाँ पर उनकी रेफरेंडम हुई है, तो वहाँ का उस बीस परसेंट का एक बहुत छोटा अंश ही इस वक्त यूक्रेन वापस ले पाया।
यूक्रेन ने। हम्म
तो उस बीस परसेंट से पॉइंट टू परसेंट से ज़्यादा वापस नहीं ले पाए, क्योंकि पूरे इसके रशियन गेन्स के वन परसेंट उन्होंने वापस ले पाया।
हम्म
सो थोड़ा सा खरसोन में थोड़ा सा और बढ़ा होगा ये, तो बहुत बड़ी बड़ा फर्क नहीं है, पर यूक्रेन एडवांस कर पर कर पा रहा है, ये शो करता है कि उसकी अभी भी उनकी सेनाएं मौजूद है, और और क्योंकि नेटो की जो म्यूनिशन से लेकर एमुनिशन से लेकर टैंक्स वगैरह सब दिया गया है, वो अभी भी कुछ इस तरह के अटैक्स करने के पोजीशन पे है।
और बैकिंग है बहुत तगड़ी। हम्म हम्म और लंबा चलने वाला है मामला।
ये लड़ाई आसानी से ख़त्म नहीं होना है, क्योंकि यूक्रेन के पीछे इस वक्त पैसा और म्यूनिशंस और वेपन्स नेटो की है, वो तो साफ है, वो तो कोई चोरी छुपी की कोई बात ही नहीं है, तो ओपनली है,
हम्म जी हम्म हम्म मतलब मेरे ख्याल से जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है बहुत साफ ही हो गया है, जो नेटो पीछे था अब खुलकर ही सामने है।
ओपनली है। वो तो बोल रहे हैं कि हम इसकी पूरी लॉजिस्टिक्स हम संभाल रहे हैं, हम पूरी तरह से सैटेलाइट इमेजरी से हम बता रहे हैं कहाँ रूस की सेनाएं हैं नहीं है।
हम्म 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 जी जी हम्म
तो एक हिसाब से सिर्फ वेपन्स देना ही नहीं, युद्ध प्लानिंग में भी, लॉजिस्टिक्स में भी पूरी तरह से नेटो इस वक्त बरकरार है यूक्रेन में।
जी
तो ये तो साफ है दोनों पक्षों के लिए। पर सवाल है कि कितना दिन तक ये यूक्रेन को पैसा दे पाएगा, सप्लाई दे पाएगा, ये सवाल है। क्योंकि एक जो हमने पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, एक इंडस्ट्रियल वार की जो सिचुएशन है, इंडस्ट्री यूक्रेन के पास है नहीं, वेस्टर्न यूरोप में भी मिलिट्री इंडस्ट्रीज उस तरह से है नहीं, सिर्फ अमेरिका के पास है। तो कितना इस तरह से एमुनिशन, रसद और दूसरे आर्म्स वो दे पाएंगे, टैंक्स दे पाएंगे, ये सवाल कितने दिन तक दे पाएंगे, ये डिटरमिन करेगा एक इकोनॉमिक वॉर जो है उस पर क्या नतीजा निकले।
कितना कितना नतीजा निकलेगा। और फरवरी से अभी तक हम अक्टूबर में पहुंच ही गए हैं जब से युद्ध।
लगता है लंबा चलेगा, आपने जो कहा लंबा चलेगा।
जी
कोई हम तो ये देख ही रहे हैं कि लंबा जंग चलने वाला है, और लंबा लंबा जंग इसीलिए चलने वाला है कि नेटो और रूस के बीच में लड़ाई है। नेटो का शिकार रूस है, रूस है मार्फत, और रूस का जो अटैक है इनडायरेक्टली नेटो पे है कि नेटो को कमज़ोर करना है और एक सबक सिखाना है कि रूस के बॉर्डर पे अगर आप नेटो ट्रूप्स लाना चाहते तो हम भी कुछ कर सकते हैं, जो उनके पहले से पहले से इनकी घोषणाएं थी कि हमारा बॉर्डर से नेटो हट जाए।
यूक्रेन यूक्रेन के मार्फत से रूस पे। जी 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 तो दुनिया तैयार है और दुनिया भुगत रही है युद्ध के जो तमाम परिणाम हैं वो पूरी दुनिया में ही हैं, एक ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी इलाके में है, पूरा यूरोप तो प्रभावित ही है और मुझे लगता है दुनिया का इस समय कोई भी ऐसा देश नहीं होगा जो इस युद्ध का खामियाजा नहीं भुगत रहा होगा।
इकोनॉमिक वार का जो असर है पूरा दुनिया में पड़ रहा है, पर पूरा दुनिया क्या शांति के लिए आगे आएगा, कितना प्रेशर डालेगा, ये सवाल है।
जी देखते हैं, अभी तक तो बहुत पहल नहीं होती दिखाई दे रही। जी शुक्रिया। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि एक बार दुनिया के किसी भी हिस्से में युद्ध छिड़ता है और यहाँ पर जैसा कि पूरी दुनिया देख रही है, असल युद्ध नेटो और रूस के बीच में है, यूक्रेन तो सिर्फ माध्यम बना हुआ है। ऐसे में पूरी दुनिया में जिस तरह की आपदा आ रही है, जिस तरह का संकट हम झेल रहे हैं, इसके खिलाफ आवाजें बहुत कम हैं। अमन की ताकत कमजोर दिखाई दे रही है युद्ध की ताकत के सामने, और यह सब बहुत बड़ी चिंता का सबब है आपके लिए और हमारे लिए। आपसे गुजारिश है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए। NewsClick, पड़ताल दुनिया भर की।